Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं संस्कार और आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है Turtle winter care. मतलब विंटर में टर्टल की कैसे केयर करनी है हमें, इस बारे में आज आज जानेंगे। विंटर के अंदर टर्टल एक जो है कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं, मतलब एनिमल के रेप्टाइल होते हैं ये। तो ये कोल्ड ब्लडेड होने के कारण ये खुद का बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते, तो इसलिए इनको धूप वगैरह या ऐसे में बैठने की ज़रूरत होती है। तो वाइल्ड में तो ये होता है, सर्दियों में ये अपने हाइबरनेशन में चले जाते हैं, तो उसमें ये पूरी सर्दियाँ सोते ही रहते हैं, किसी जगह ज़मीन में दबकर या फिर अपने देख लेते हैं पत्तों के बीच में ऐसे घुस के जंगलों में और सो जाते हैं पूरी पूरी सर्दियाँ। पर अब अपने जब टैंक में रखते हैं तो इस अपन वैसा नहीं कर सकते, इनके लिए वाइल्ड जैसा एनवायरनमेंट नहीं क्रिएट कर सकते, तो इसके लिए हमें इनके लिए गर्मियों जैसा माहौल ही क्रिएट करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो वाटर का टेम्परेचर है वो एक तो बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि वाटर का टेम्परेचर गर्मियों में बहुत कम हो जाता है, वो बढ़ाना पड़ेगा। और दूसरा एक इनके लिए हीटिंग लैंप लगाना पड़ेगा, क्योंकि सर्दियों में आप इनको डायरेक्ट धूप में तो नहीं नहीं रख सकते। मैं तो क्या है गर्मियों गर्मियों इनको रोज़ाना धूप दिखाता हूँ, तो इसलिए मेरे को यूवी बल्ब की आवश्यकता नहीं पड़ी। और अगर अब सर्दियों में तो क्यों ठंडी हवाएँ वगैरह चलती है, तो इसलिए हम धूप नहीं दिखा सकते इनको, और धूप निकलती भी कम है बहुत सी जगहों पे, तो धूप नहीं निकलती, कोहरा रहता है दिन भर, तो इसलिए इसके लिए एक हीटिंग हीटिंग लैंप लगाना पड़ेगा। या आप देख सकते हैं हीटिंग लैंप मैंने लगाया हुआ है, ये ज़ीरो वाट का बल्ब होता है येलो कलर का, तो ये लगा सकते हैं। इसमें आप यहाँ पे सी एफ़ एल नहीं लगा सकते, सी एफ अकेली सी एफ़ एल नहीं लगा सकते, उसके साथ में अगर हीटिंग लैंप लगाएँ तो तो ठीक है, पर अगर केवल सी एफ़ एल लगाएंगे तो उसका इतना जो होती है हीट नहीं बन पाती है, इसलिए आपको ये ऐसा वाला हीटिंग लैंप लगाना ज़रूरी है। और ये आपको कवर भी करके रखना पड़ेगा टैंक। मेरे तो अभी ये खुला है, ये मैंने अभी वीडियो बनाने के लिए हटाया है, मैंने इसको कपड़े से ढक रखा है क्योंकि अभी मैंने टैंक नया ही बनवाया है, तो इसलिए इसके लिए इसका मेरे को अभी इसके ऊपर का कवर नहीं मिल पाया मेरे को, तो उसके लिए मैं सर्च कर रहा हूँ अभी कि कहीं कवर मिलेगा। अगर आपको पता हो कि जयपुर राजस्थान में कहीं कवर ऐसा बन जाता है टैंक का, तो मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएँ। और winter care के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट है ये हीटर। हीटर देख सकते हैं आप, मैंने लगा रखा है, ये ट्वेंटी एट पे कर रखा है मैंने, इसमें शायद जूम नहीं हो पाएगा, ये जूम नहीं हो पा रहा है इसमें, ये ट्वेंटी एट पे कर रखा है। ट्वेंटी एट टेम्परेचर सबसे सही रहता है, ट्वेंटी एट या थर्टी के आसपास भी कर सकते हैं। अगर आपके वहाँ ठंड थोड़ी तेज़ पड़ती है तो कई बार क्या है हीटर को बार बार काम करना पड़ता है, तो वो कम टेम्परेचर बार बार और कम होता जाता है, इसलिए आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं या आप धीरे धीरे सीख जाएंगे ये चीज़। और इसमें नए टैंक में देखिए आप, मेरा टर्टल काफ़ी अच्छे से स्विम कर रहा है, ये काफ़ी खुश है। पहले ही मेरे पास दो थे टर्टल पिछली सर्दियों में, पर उस टाइम कुछ प्रॉब्लम के कारण वो एक मर गया और मैं उस टाइम ध्यान नहीं रख पाया था इसका।
और हीटर लगाएँ, बड़े टैंक अगर आपके पास है, डेढ़ फीट तक का, दो फीट तक का टैंक है, तब तो आप हीटर के साथ फ़िल्टर या फ़्लो के लिए ऐसा कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आपके पास इससे बड़ा टैंक है तो आपको फ़्लो के लिए कुछ लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हीटर एक कोने में रहता है और बड़े टैंक में टर्टल के स्विम करने से इतना फ़्लो नहीं बन पाता है तो इसलिए फिर है ना, पूरे टैंक का वाटर का टेम्परेचर सेम नहीं रहेगा तो वो बार बार अगर स्विम करेगा इधर उधर तो टर्टल शॉक में जाएगा और बीमार भी हो सकता है। इसलिए एक फ़िल्टर लगाएँ, चाहे फ़िल्टर में स्पंज ना लगाएँ, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने लगा रखा है, पर इसमें फ़िल्टर में स्पंज नहीं है। देखिए आप जालियों की तरफ देख सकते हैं, इसमें स्पंज नहीं लगा रखा, बस केवल फ़्लो के लिए लगा रखा है मैंने टैंक में। तो इससे क्या पूरे टैंक का टेम्परेचर एक जैसा रहता है। और winter में ये आपको मैंने बता दिया है। और दूसरा, इसको अब winter के अंदर काफ़ी सारी वेजिटेबल्स भी आती है, तो वो भी आप इनको खिला सकते हैं। गाजर और मटर वगैरह ये इनके लिए काफ़ी सही है। गाजर से इनकी आई प्रॉब्लम होने की संभावना बहुत कम रहती है, इसलिए गाजर आप इनको रेगुलर खिलाएं। विटामिन ए की डेफिशिएंसी नहीं होएगी इससे। इससे बड़ी मतलब बाद में अगर आप दवाई दें, इससे बढ़िया है कि आप पहले से इनको ऐसी चीज़ें खिलाएँ जिससे इनमें विटामिन ए की डेफिशिएंसी नहीं हो। और दूसरा, आप इसको एक ग्रीन पीस भी दे सकते हैं, जिससे इनके अंदर कॉन्स्टिपेशन की भी प्रॉब्लम नहीं होएगी। तो ग्रीन पीस तो वैसे भी साल भर मिल जाते हैं आजकल, पर वो एक जो आते हैं बाज़ार में ताज़ा, उनकी बात ज़्यादा सही है। तो ये देख सकते हैं आप, टर्टल भी मेरे काफ़ी अच्छे से स्विम कर रहा है। मेरे टर्टल टैंक की अपडेट वीडियो भी जल्दी ही आएगी, उसमें मैं सब चीज़ बताऊंगा कि मैंने कैसे कैसे टैंक बनवाया है, कैसे मैंने इसकी बास्किंग एरिया क्या रखा है। ये देखिए टर्टल मेरा अच्छे से स्विम कर रहा है। अभी थोड़ा टैंक गंदा हो रखा है, इसको साफ़ करना है, पर अभी ज़्यादा गंदा नहीं है इतना। ये ऊपर से देखने पे इतना गंदा नहीं लगता है, सामने से तो कांच भी क्या है थोड़ा धुंधला सा हो जाता है गंदगी के कारण। तो thank you friends video को पूरा देखने के लिए।